हेलो दोस्तों नमस्कार आज मैं आपको बताने वाल हूँ किसी अपनी excel फाइल को यदी .csv में convert करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करें सिंपली आप देख रहे होंगे आपके सामने एक फाइल खुली हुई है सबसे पहले इसका फॉर्मेट मैं आपको दिखा देता हूं कि इस फॉर्मेट में है यह इस फाइल का जो अभी फॉर्मेट है वह है .xlsx तो इस फाइल को हमें convert करना है .csv में उसके लिए हमें करना क्य होगा simply करना यह है आपको फाइल पे क्लिक किजिए तो यह दिया आपकी न्यू नेम की बनाना चाहते है जैसे एक दो तीन चार यह फिर कोई भी आप जिस नेम की बनाना चाहते हैं वह नेम दे सकते हैं और simply आपकर csv select करके save कर सकते हैं तो यह आपकी जो फाइल है .csv में save हो चुकी है इस फाइल को करते हैं हम बंद यह जो रिजन पूट है do you want to save the changes you made to one two three four dot CSV save कर दीजिए यहां पर देखें सी एस भी ही है इसको save कीजिए इसको yes कीजिए इसको भी yes कीजिए फाइल बंद हो चुकी है वो यह जो फाइल बनाई है हमने इसका ывает पहले हम देख लेते हैं कि इसका फॉर्मेट है dot CSV कि जिस फॉर्मेट में फायल चाहिए थी उसी फाइल में फाइल मिलगाई है इसको ऊपन करते हैं कि यद smarter medium पूरी वही है बस ही है इसका फॉर्मेट जो है वो change हो गया है याने कि जो इसका फॉर्मेट था कलरिंग किया हुआ था वो हड़ गया है यदि आपको चाहिए कि आहां जी फॉर्मेट के साथ ही आपको कनवर्ट करना है उसके लिए भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई हुई है आप चाहें तो उसको जाकर के देख सकते हैं और अगर आपको विद फॉर्मेट चाहिए अब तो आप वोस वीडियो देखकर फालो कीजिया और Вिडाव फॉर्मेट तो आपका इसी वीडियो अपर इस वीडियो में बता दिया गया है और यदि आप मेरी दीव जानकारी से संतुष्ट हैं तो वीडियो को लाइक करें और कुछ वह पुछना चाते हैं तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे नई नई वीडियो देखने के लिए थैंक्यू जाहिं